अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी में बिल्कुल भी दवाना ना भूरें ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले यहां पे बहन मायावती जी आदर्णिय मायावती जी जिनका असने हमारे परिवार को और मुझे बहुत सालों से मिलता रहा है उनकी यह इक्षा रही कि अगर इस वक्त में उनके साथ नहीं कुछ कारणों से आप आया हूं तो कम सकम मैं अपने परिवार के सबसे बड़े कम सकना अप्नी पत्नी श्रामति कुनां सिना को उनके हवाले करूं की ट्रेनिंग के लिए और परिवारिक संबंध को और मजबूत करने के लिए आदर्वा रहा हवाले किया यकीन मानिए यह रामाएन परिवार की हमारी ग PHP मंतरी भारत सरकार के repro मंतरी पे बहुत भारी आपको यकीन नहीं होगा आपको यकीन नहीं होगा कि सदियों के बाद अभी मेरी मुलाकात अपनी पत्नी से इसी स्टेज पे हुई मैं उसके लिए आपका शुक्र गुजार हूँ मैं खास कर आया हूँ यहां पे एक तो हमारा अखलेश यादों से उनके पूरे परिवार से बहुत गहरा और बहुती पारिवारिक संबंध है दूसरा मैं अकलेश यादों का बहुती मुरीद हूँ बहुती कदरदान हूँ बहुत बढ़ा समर्थक हूँ और बहुत बढ़ा प्रशंसक हूँ तीसरा यहां पर बहन मायावती जी जिनका असने हमारे परिवार को और मुझे बहुत सालों से मिलता रहा है उनकी विए यह इच्छा रही कि अगर इस वक्त में उनके साथ नहीं कुछ कारणों से आप आया हूं तो कब से कम मैं अपने परिवार को परिवार के सबसे बड़े लीडर सबसे बड़े हाई कमार्ड कम सका अपनी पत्नी श्रिमिती पुनम सिना को उनके हवाले करूं उनकी ट्रेनिंग के लिए और परिवारिक संबंद को और मजबूत करने के लिए इसलिए मैं युवाशक्ति को कहना चाहूंगा मैं यहां पे किसी पार्टी के जंडे तरह नहीं आया हूं मैं यहां पे एक सोशल अक्टिविस्ट एक पुलिटकल अक्टिविस्ट की हैस्य से आया हूं जैसा हमारे उद्धोधन में हमारे संचालक ने कहा हिंदुस्तान का नेता सही मानों मैं हिंदुस्तान का नेता नहीं बलकि हिंदुस्तान का बेटा हूं और आप हुआ शक्ती से प्रेणा लेकर इन लोगों से प्रेणा लेकर और अखलेश यादों की बहुत सारी बाते सुनकर हमने ये फैसला किया कि अगर इस वक्त मैं आपके साथ नहीं हूँ तो मेरा परिवार और मेरा हाई कमांड आपके साथ रहेगा देश की सेवा के लिए परिवर्तन की घड़ी में जो हमारा लक्ष है नया नित्रतुर सही दिशा नई दिशा और ऐसे लोग सामने आएं जैसे अखलेश हैं मायवती जी हैं और लोग हैं जो की परखचे उड़ा दें उन लोगों का जिन्होंने वाइदा किया और एक भी वाइदा पूरा नहीं कि लोग जो खोखले वाइदे कर रहे हैं चाहें वो पंग्रालाग की बात तो जाने देख जुम्लेबाजी के दाता यह क्या किया इन्होंने अभी अभी मैं युवा शक्ति को बताऊंगा वो दो कड़ों रोजगार की बाते तो आप सब जानते हैं जो वाइदा किया लेकिन दो कड़ों रोजगार के वाइदे के लावा अभी अभी चंद रोज पहले अजीम प्रेम जी का नाम सुना होगा आप नोवने और अजीम प्रेम जी मैं खासका यंगर जनरेशन को युवा शक्ति को बता रहा हूं वो अजीम प्रेम जी का अपना स्टडी ग्रुप उनके इंस्टिचूट का कहता है कि दो सालों के अंदर में पचास लाख युवा बेरोजगार हुए हैं पचास लाख का मतलब अगर यू समझाओं तो आप जादा बैतरीन तरीके से समझेंगे पचास लाख युवा अगर बेरोजगार हुए हैं तो इसका माने पूरे लखनों की आबादी और पूरे पटना की आबादी करीब करें मिलाकर जितने लोग हैं उससे जादा लोग बेरुजगार हुएं सही माइने में और वो वाइदे पर वाइदे कर रहे हैं शूट और स्कूट पोलिसी कर रहे हैं कहते कुछ और करते कुछ और यहां कहते हैं वहां भाग जा करते हैं करते हैं तो मिली भगत की करते आज धन्षक्ति का प्रवाद देख रहा हूं जन्षक्ति पे और दुख के साथ कहना पढ़ रहा है कि धन्षक्ति का बहुत जोर आजकर मैं मीडिया शक्ति पे भी देख रहा हूं उससे बहुत दर्ध होता है चौथा अस्तंब लोगतंत्र का मीडिया और मीडिया को भी इसकदर उन्होंने पड़तार ना दी है कॉंट्रेक्श्वल बेसिस पे कर दिया है कि कई बार आपके सामने असली बाते जाती नहीं है और जाती है इतनी जादा कि आप तंग आ जाते हैं क्योंकि प्रचार तंत्र का हिस्सा बन जाता है हमारे कुछ लोग बन जाते हैं अभी अभी आपने देखा वारनेसी में नामंक देकन हुआ उसके पहले रोडशो हुआ कि वहां धन शक्ति का था बहुत दूरूप्यों हुआ ही हुआ लेकिन वहाँ पे आपने देखा चारो तरफ चारो दिन जिस तरह से मीडिया अपना प्रचार प्रचार में लगी हुई थी ऐसा लगा जैसे भारत को दूसरी आजादी मिल गई हो यह आखिर कप तक इसलिए कह रहा हूं कि जब आप लोग साथ आए हैं आपका युवा नीता अखलेश यादो साथ आए हैं हमारी इतनी मेच्शोर और गुणी विद्वान बहन मायवती जी साथ आई हैं हमारा डैशिंग दोस्त अजीद सिंग सामने आए हैं और सबसे बड़ कुरतन अवश्शंभावी है कि वन मैं शो एन टू मैं आर्मी का चाना नहींतांत आवश्चक है और होगा आज मैं सुन रहा था पतनी के भाशन को सुन रहा था पहली बार सुना हमने वैसे घर पे तो अकसर सुनता हूं जो बोलती है घर पे सिपनी सुनता हूं मेरी तो देखकर उनका जोश देखकर और सबसे ज़्यादा युवा शक्ति का समर्थन देखकर मैं गदगद हो गया और मुझे पूर विश्वात हो गया कि मैंने सही जगा राश्ट की सेवा के लिए समाज की सेवा के लिए देश की सेवा के लिए एक दम सही जगा अपनी पत्नी पहा भीजा है आपके हवाले आपके लिए और आपके काम को आगे बढ़ाने के लिए अखलेश की हाथों को मजबूत करने के लिए अखलेश मायावती जी के गडवंदन को बहुत मजबूत करने के लिए और साथ ही साथ देश में परिवातन के घड़ी में वो नई सरकार नई सत्ता और नया लीडर्शिप नया नित्रित्व और नया भारत की तैयारी के लिए अखलेश के बारे में जो मैं देखता हूँ और उनकी शक्ती प्रदर्शन देखता हूँ और उनके अंदर जो अनुसाशन देखता हूँ तो मैं अखलेश के और समाजबादी पार्टी के लिए खामोश मैं अखलेश अखलेश हमारा छोटा भाई है परिवार है हमारा अखलेश और समाजमादी पार्टी के लिए कह सकता हूं कि दमखम वही चमखम वही कद काट वही है तलवार पुरानी है मगर काट वही है और इस घड़ी में मैं इमाम साहब का बहुत शुक्रिया अदा करता हूं उन्होंने इज़त आफजाई की होसला अफजाई की बड़ी अच्छी अच्छी बाते की आप तमाम लोगों का मैं अपनी पत्नी को भी यकीन दिलाता हूं कि बिलकुछ सही दिशा में हैं नहीं दिश के साथ हैं कॉन्फिडेक्स अंकन्विक्शन के साथ हैं और शम्भावी विजई होंगी मुझे आज साथ दिखाई पूर रहा है और सही मानों में यह चुनाव परचार के सभा नहीं दिख रही है बलकि श्रिमति पुनम सिना अखलेश यादो माया वती जी का यह विजह समा करों मनाया हुआ जा रहा है ऐसा दिख रहा है हमें और आप से बस एक आप से एक आखरी अपी यह मौका चूकने ना पाए यह शतुगन सिना जिनाबाद से पहले बिहारी बाबु जिनाबाद से पहले पहले आपका आबाद होना यूपी का जिनाबाद होना बिहार का जिना जिन्दाबाद होना देश का जिन्दाबाद होना ज्यादा जरूरी है इसलिए आप तमाम लोग जिन्दाबाद आपका बिहारी बाबु शत्रोगन से नहां भी जिन्दाबाद मैं एक चीज कहना चाहता हूँ मैं अरे देखो हमने तो अपनी दोस्ती निभाई डंके की चोट पर आया था और आज भी डंके की चोट पर आयों दोस्त के लिए समानवादी और खास करी युगा शक्ति के लिए बहुत जान है इस हुआ शक्ति में लोग आके देखें और कि लखनों में थो जान है वह लखनों के युवाद शक्ति में बहुत ही जान है और ही युवाद शक्ति अगर एक गुट और एक जुट रहा तो यकीन मानिये परिवनतन में कोई देरी नहीं होगी और यखिदन नया प्रधान मंत्री यह एक्सपाइरीडेट हो चुकी होग ये जो है one man show and two man army वो नहीं होंगे और वो नहीं होंगे बले वो गाना काते रहें के महबत करने वाले कम न होंगे तरी मेहफिल में लेकिन हम न होंगे लेकिन अब वो नहीं चलेगा आप जाने दो इनको और नएं को आने दो यूआ शक्ति को आने दो आज के दिन मेरी हैई अपील है यही संदेश है आप तमाम लोग जिन्दाबाद यूआ शक्ति जिन्दाबाद लखनाव जिन्दाबाद उत्तर प्रदेश जिन्दाबाद बिहार जै बिहार जै उत्तर परदेश जै हिन अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले